ब्रामर देवता, हम माता आदी शक्ती के तृतिय स्वरूप की कथा सुनने के लिए अति आतूर है माता आदी शक्ती की तृतिय स्वरूप है माता चंद्रगंटा इस्त्री के जीवन का सरवाधिक महत्तुपूण एवं अत्यंत अध्भूत परिवर्तन होता है ये जब एक कन्या विवाहिता रूप में प्रथम पार अपने माईके से ससुराल जाती है तो इस प्रकार एक और माता पार्वती अपने नवीन निवास कैलाश की और प्रस्थान कर रही थी तो वहीं दूसरी ओर तारका सुर अपनी मायावी नगरी शनुत पूर के रूप में अपने नवीन निवास का निर्मान पून कर छुका था मेरा ये मायावी नगर और मेरा ये भवन जिसकी माया किसी को भी भ्रमित कर सकती है मेरा सिंहासन सर्वता सुरक्षित है कोई नहीं पहुच सकता मुझ तक महराज आपके लिए एक शुप समचार है अभे नहीं अट्टासुर बाद में बताना आज अती आनंदित हूँ मैं क्योंकि आज मेरे शोनितपुर का निर्माण संपन हुआ है इतने कटनाई से ये समाचार लाया हूँ और महराज ने सुना भी नहीं शमा करें महराज किन्तो ब्रह्मदेव के वचनों से प्रभावित होकर अपने स्वर्ग का परित्याग कर दिया और उन्हीं के सुजाओ से अपने सुनितपुर का भी निर्माण किया किन्तो ये क्या आवश्यक है महराज मेरा अर्थ है ये नगरी सुन्दर है उत्तम है किन्तो ऐसा क्या विशेश है इस नगरी में कदाचित तुम्हारा विचार उचित है रात्रिसुर किन्तो अब मेरे शौनितपुर का निर्माण हो चुका है तो फिर अब इस प्रशन को उठाने का कोई स्थान नहीं तो क्यों ना हम इसका आनंद उठाएं कितना मूर्ख है असुर राजस्तार का सुर्ख त्याग दिया इस व्यर्थ के छद्म भवन के लिए अरे ये क्या हुआ ये कैसी ध्वनी है और ये भुकम कैसा मदिरा ये दुवत्यन दद्भूत प्रवा है मदिरा का आनंद आएगा अब आओ आओ आनंद मनाए हम रात्रिसुर तुम मेरे निष्ठावान से वखो मेरे अति विशेश मंत्री हो तो जाओ और जाकर मदिरा पान का आनंद लो धन्यवाद असुर राज एक और तार का सुर अपने नवीर निवास शोड़ित पुर के निर्मान की प्रसन्यता में डूबा था तो वहीं दूसरी और माता पारवती महादेव के संग उनके निवास कैलाश पहुँची जहां अब उनके समक्ष चकित कर देने वाला द्रिश्य था देवी पारवती अपने दाइने पाव से कलश को जुका कर अपने नवीर नवास में प्रवेश कीजिए ये ये सब क्या देवी पारवती अब अपने इस निवास को आपको ही संभालना होगा और प्रतीत होता है कि आपके समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती है जिसका सामना आपको स्वयम ही करना होगा अब आप मझे आग्या दीजिए माते माते किन्तु ये जल तो स्वाच नहीं है नहीं माते पांदी तो एता ही ये देता होने तो ही माते देता है तोतला जी आप समझे नहीं माता को जल नहीं चाहिए ओ उत्ती ते फिल स्वामी मुझे क्या थे पारोती तुम या आत्रा से ठक गए होंगे इसलिए थोड़ी देर विश्राम कर लो विश्राम करो किन्तु कहां? माते मैं आप तो भवन दिता देता हूँ माता तोतला जी का आशे है कि वो आपको संपूर्ण भवन दिखाना चाहते है अब देखने को और शेश रह क्या गया है देख क्या रहे हो रात्री सर पियो उसे मदिरा पान तो मैं भी करूंगा रको अट्टा सर अपनी बारे के प्रतिक्षा करो कार्य सवी मैं करूं और विशेश रहे ये रात्री सर्फ मदिरा पान का अनंद ले महराज मुझे एक तो चिश्य सेवक के समान ही समझते हैं जब आस प्रतिक्षा ही करे अपने बारी की ये क्या मदिरा में मेरी चवी जल में प्रतिमिम देखा शुना था किन्तु मदिरा में प्रतिमिम प्रथम बात देखा है हुआ!!! ये, येखा हुआ वा, ये तो मदर में समय तोगा अपने मन में, मुझे मूर्ग कह रहा था वो, मुझे, किन्तों अब उसे ग्यात हो गया होगा, कि शानितपुर में क्या विशेशता है, मायावी है मेरा शानितपुर, मायावी, एक ऐसा मकड जाल, जिसमें एक बार जो कोई फसा, तो फिर, एक कीट पतं के समान उसमें फड़ भडाता रहेगा, किन्तों, वहां से मुक्त नहीं हो पाएगा, अट्टा सुर, क्या समाचार देने वाले थे तुम मुझे, महराज, यही न, कि महादैव और देवी पारवती का विवा संबन हो चुका है, और वो कैलाश परवत की और प्रस्थान भी कर चुके, केंदो, मात्र कैलाश जाने से क्या होगा, अरे, पुत्र तो प्राप्त नह तो क्या तारका सुर के पास, महादैव और माता पारवती के विवा का समाचार पुर्व से ही था? हाँ, किन्तु तारका सुर को इसके कोई चिंता नहीं थी, क्योंकि शौनितपुर का निर्मान तो हो चुका था, और अपनी इस मायावी नगरी में, उसे स्वैम के सुरक्षित होने का आभाज भी हो रहा था और उधर के लाश में माता पारवती प्रथम बार अपने जीवन में सब कुछ अस्त व्यस्त देख रही थी आईये माते, आईये माते ये जेती है ये अपने दुंदल लतो ही दल कर दो लतो ही प्ली बार आपसी हो माता, आपके लिए मैं फल लाओं सब के मध्य, स्वामी ध्यान मतना है स्वामी क्या हुआ उमा स्वामी हमारा भवन हमारे भवन की अवस्था क्या हुआ हमारे भवन को मेरा अर्थ है यह सभी ऐसा क्यों है यहां यहां कुछ भी जूविवस्थत नहीं सभी कुछ अस्थिवस्थ है इतनी धूल एकत्रत है यहां और रसोईगरा में पात्र भी झिन बिन और इतना मेला है वहाँ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि कितना समय से उसे किसी ने बुहारा तक नहीं और रसोईगर में भोजन नहीं है, स्वाच जल नहीं है और सभीकर वो तो अपनी इच्छानुसा जहां तहां निद्रा मिलीन तो ये है आपकी चिंता का कारण हाँ स्वामी प्रिये बाहर से मलिन प्रतीत होने वाला भीतरा बार सुन्दर्था को जन दे सकता है कमल पुष भी कीचर में ही फलता फूलता है और खिलकर अपनी सुन्दर्था भी खेड़ता है मैं तो व्यवस्था, आव्यवस्था की विचार अभास्त दोन से उपर हूँ किन्तो यदि आपकी चिंता ये है कि आप विश्राम कहा करेंगी विश्राम, निद्रा, उसका तो विचार भी नहीं है मेरे मन में आपने मेरी चिंता ध्यान से नहीं सुनी स्वामी पारवदे मैं तो यहाँ इस वर्ष के नीचे ही वास करता हूँ किन्तु मैं आपकी चिंता अवश्य समझ सकता हूँ और उसका निवारन करने हे तू मैं अभी रंदी को आदेश देता हूँ कि वो आपके लिए एक विशेश काक्ष का निर्मान करे और अब आप भी इन विर्थ की विचारों को त्यागी हो मा और मेरे साथ यहाँ पैट कर ध्यान करने का प्रियास करिए क्योंकि ध्यान करने से सभी चिंताएं स्वता मिट जाती है नहीं स्वामी आपका ध्यान अत्यांत महत्वपूर्ण है किन्तु जो मैं कह रही हूँ वो भी अत्यांत महत्वपूर्ण है और नन्दी जी जो कर सकते हैं वो मुझे ग्यात हो चुका है और मैं ये भी समझ चुकी हैं अब जो कुछ भी करना है मुझे स्वेम ही करना है अब ध्यान कीजिये स्वामी और मुझे यहां की अवस्था पर ध्यान देने दीजे यहां आप सब कुछ मुझे ही उच्चत करना होगा यहां यहां व्रिद हो गए हो तो मट्ट असुर इसलिए ये समझने में असमर्थ हो कि ये मेरे नवीन असुर है ये कैसी असुर माराज जिनके ना हाथ है ना पाओं है और ना ही मुख है तन से ही नहीं मन से भी व्रिद हो चले हो तो मट्ट असुर अभी अंडे से बाहर आने वाले नवजात असुर हैं ये और जब ये बाहर आएंगे तीवर रक्त पिपासा होगी इनकी समय आ गया है मेरे सुन्दर असुरों आओ बाहर आओ यासा हुआढे कि झाओ हुआढे बाहर आओे कि उुक झाओ आओ आओ मी कि झाओ आओ से अँए कि बाहर आओ आग इनकी देखो, मेरे नवीन स्वामी भक्तसुर है ये जाओ, तून करो अपने जीवन का उद्देश आकवन करो केलाश परवत्मर क्या स्वादिष्ट खाने के स्वापन आ रहे हैं अरे, स्वापन में अभी तुम्हारे स्वाव की तुच्चता नहीं गई स्वापन भी देखा तो मात्र इसी का अच्छा, तुनिद्रा में भी इन भोजन के ही स्वापन आ रहे हैं अरे, वाँ, कितना स्वादिष्ट भोजन रुख जा कोई आगे नहीं बढ़ेगा कोई इस भोजन को स्पर्श नहीं करेगा क्या हुआ माता, सब खुशल तो है माता, यह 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 मिश्थान यह पकवान आपने स्वयम तयार किये माता, सत्य कहूं तो आज के पूर्विस रसोई ग्रह में ऐसा, ऐसा कभी भी कुछ नहीं पका और यह तो, यह तो अत्यांत सुन्दर प्रतीत हो रहा है माता, अमें बहुत बूट लग दिया तो हम यह बहुत अंताले हाँ हाँ, अवश्य करो रुको कि तो सर प्रथम स्नान करो उसके बाद इस संपून स्थान को बुहारो फिर हम सभी एक स्वच स्थान पर शिवलिंकी स्थापना करेंगे फिर प्रभू की पूजा के बाद सर प्रथम, महादेव की भोजन प्राप्त करने के बाद मैं तुम सभी को भोग प्रदान करूंगे जो आज्यमाता यदी मैंने इन गड़ों को अपना कारे संपन करने की प्रतीक्षा की तो कदाचत मुझे अनंत काल तक ही प्रतीक्षा करनी होगी मैं पूजा की तैयारी आरम करती माता ये लीजिए, पूजा की सामक्री एक ओर माता कैलाश की अवस्था में सुधार ला रही थी तो दूसरी ओर, तार्खासुर के नवजात असुर माता को शती पहुचाने हे तो कैलाश की ओर बढ़ रहे थे ये खंड जूद कैलाश को सदा प्रकाशित करती रहे तो क्या तार्खासुर के वी नवजात असुर माता को शती पहुचाने में सफल होके तिवरामर्देवता माता चंद्रघंटा का विवाः, माता पारवती की रूप में महादेव से होने की पश्चात पे अपने नवीन निवास कैलाश तो पहुच गई किन्तु वहाँ चारो और सबकुछ अस्त व्यस्त देखने की पश्चात उन्होंने ततकार गणों को सबकुछ पुना सुविवस्थित करने के कार्य में लगा दिया और माता स्वयम शिवलिंग की पूजा इस्थापना करने में जुट गई कर्विवाय नित्याय शुथ्थाय दिगंबराय स्में आपाराय नमसी वाय नमाशी बाया, नमाशी बाया, नमाशी बाया नमाशी बाया, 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 न प्रेने टीजों काम सबसेक हो जो जाए ऑग छरीषी कन्तर और रूम अलो किक हेमा जंद घंदा हैं ट जोड़ं थे जयंता अठे जंद इनाघ मैं दोकत हैं किम दे रहे किणनाद से ताहशे हैं से था भी आर मैं रफ्दी थ曰ी भी उगगा है मा, अरणी ना कि विंता है, मा.. माम.. वहाँ अखया है जिस भी ग्रह में सत ग्रहिणी प्राता और सायमकाल नेमित रूप से घंटा बजा कर द्वनी उत्पन्न करती है उस ग्रह से सभी प्रकार की बुरी शक्तियां दूर रहती हैं यही माता ने भी किया उन्होंने फिर घंटे की ध्वनी से कैलाश में अब तक व्याप्त समस्त नकारात्मक उरजाओं को दूर किया और इसलिए माता के तृतिय स्वरूप का नाम है माता चंद्रघंटा माता चंद्रगंटा नारी की उपस्थिती की महत्व की प्रतीग है जिससे भवन मात्र भवन ना रहकर ग्रिह बनता है और माता के कैलाश आने के पूर्व महादेव एक तपस्वी का जीवन व्यतीत कर रहे थे माता नहीं उन्हें वन ग्रहस्थ आश्रम की ओर अग्रिसर किया जिसके अनुरूप उनके निवास और उनके जीवन को व्यवस्थित किया और कैलाश को अखंड जोती से प्रकाशित किया इतनी तपस्या के उपरांत माता को महादेव का साथ प्राप्थ हुआ था खिन्तु वास्तव में तो उनकी तपका सुफल तो माता की रूप में महादेव को ही प्राप्थ हुआ था अब माता के जीवन का तृत्तिय चरणारम हो चुका था माता का ये रूप परम शांती दायक और कल्यान कारी है इनका ध्यान हमें लोक और परलोक दोनों में ही सुख सद्गती प्रदान करता है देवी चंद्रगंटा की आराधना से साधक में वीर्ता निर्भेता के साथ साथ सौम्यता और विनम्रता का भी विकास होता है माता चंद्रगंटा का ध्यान करने से साधक का तृतिय चकर अर्थात मनी पूरक चकर जागरित होता है अर्थात मनी पूरक चकर हमारे विवेक को जागरित कर उसके चरम पर ले जाता है हमें और जब हमारी कुंडलीनी के इस चक्र में उर्जा का प्रवाह होता है तो हम अपने पूर्व के निर्णय के उचित और अनुचित पर पुना विचार करने पर विवश हो जाते हैं महराज, माता, अब आप भी माता का ध्यान कीजे अवश्य महादेव, काशी में एक ही राजा हो सकता है यदि मुझे यहां राज्य करना है, तो आपको यहां से प्रस्थान करना होगा क्या हुआ महाराज, आप कुशल तो है ऐसा क्यों आभास हो रहा है मुझे, कि जैसे मुझसे कोई बहुत बड़ी भूल हो गई हो अब हम माता की आर्थी करेंगे हे शीश चंड और रूप अलाकिक हे माचंड घंटा कल प्रात है, हम माता के चतुर्थ स्वरूप की खथा सुनेंगे चतुर्थ सुरूप अर्था चतुर्थ दिवस हर दिवस के साथ मुझे ग्यान के साथ ग्लानी का आभास की हो रहा है रामदेव यह मेरी कल्पना मात्र है हत्वा आप महराज दिवदास के मन में कोई संक्षय उपण हो जिसके कारण वो तनाव में आ गए नहीं देवराजिंदर, यह मात्राप की कल्पना नहीं है जैसे जैसे महराज दिवदास के चक्र जागरत हो रहे हैं और वो देवी पार्वती और महादेव के भिन भिन कथाओं का श्रवन कर रहे हैं। उनके भीतर जागरूपता का प्रवा हो रहा है। ये जितना शीग्र हो उतना ही उचत है। मुझे तो मात्र यही आशा है कि जब तक उन्हें सत्य का। अपने क्रिक्ति के परिणाम का पूर्ण बोध हो। श्रिष्टी के लिए अधिक विलंब ना हो चुका हो। काशी में मात्र एक ही राजा रह सकता है। फिर वो काशी राजा आप है। अध्वा मैं इसका निलना मैं आप पर छोड़ता हूं प्रभू। और यदि राजा बनने का करतब मुझे पालन करना है। तो आपको काशी छोड़कर जाना होगा महादे। नात। नात। मैं तो माता के अगले स्वरूप की कथा श्रमन करने की प्रतिक्षा कर रही हूं। आपको तो ग्यात ही है। इतने अनेक प्रकार से मैं भी माता की यात्रा में स्वयम की यात्रा ही देख रही हूं। आज जीवन में मुझे पहली बार आवास हो रहा है कि जैसे मुझे से कोई भूल हुई है। खूल? आपसे? कौन से भूल महराज? ये तो मुझे भी ग्यात नहीं। नहीं नात, आपसे कोई भूल हो, ये कैसे संभव है। आप काशी के महराज है। नयाय प्रियता और धर्म प्रायरता की उतकर्ष उधारन है आप। माता आदिशक्ती, मुझे शक्ती दीजिये, कि मैं यहाँ बंदी रहने के आपार पीड़ा सह सकूँ। मुझसे रहे, ब्रह्म देव एवं देवगड को तो और भी अधिक कश्ट होता होगा। मुझे इतना बल दीजिये, माता, कि आपके आशिरवाद से, यहाँ से मुक्त होने तक मैं यहाँ अस्थिरता से रह सकूँ। वह वह- हाहाहा- वेद माता बड़ी निश्वार्त प्रार्थना की है तुमने वेद की देवी सुनो मेरा सुझाओ देवताओं की चिंता छोड़ो और अपनी चिंता करो क्योंकि तुम्हें मुक्त कराने यहाँ कोई नहीं आएगा ना वो देवता, और ना नी तुम्हारी आदी शक्ती, माता मुझे विश्वास है, माता पर इसलिए मुझे अपनी कोई चिंता नहीं किन्तो तुम अवश्य अपनी चिंता करो, दुर्गमाशूर तुम्हारे पास जो समय है उसका सदू पयोग करो क्यूकि तुम्हारा अंत निश्चित है क्यूकि यदि माता यहां नहीं पहुँची तो अवश्य उसके पीछे कोई बड़ा कारण है माता तुम्हारा विनाश करने अवश्य यहां पहुचेंगी तब तुम्हें शनिक अवकाश भी प्राप्त नहीं होगा आदी शक्ति नमो नमाहा रक्ष कीजे माता बड़ा दम है ना इन्हें अपनी माता की शक्ति का तो मैं भी देखता हूँ वो कभ यहां पहुचती है और क्या करती है प्रथम पूछी कनेश जी और देव सेनापती कुमार कार्थिक नवरात्री की चतुर्थी की पूजा आरंब करने ही वाले हैं हमें भी तैयारिया प्रारंब करनी चाहिए प्रमदेव, नारायन वेद माता की बिना हम देवता निरंदर अशक्त और लाचार होते जार है और गनेश जी और कुमार कार्थिके माता की कथा सुना रहे प्रभू, अभी तो नवरात्री का चतुर्त दिवसी है, किन्तु हमें अब अपनी समस्य की निदान ही तो, और प्रतीक्षा करना कठिन हो रहा है देवगण, आपका कष्ट भली भाती ग्यात है हमें, किन्तु आप तनिक वेद माता की वेदना की कल्पना कीजिए, जो दुर्गमा सुर की बंदी है देवी आदी शक्ती की पीड़ा का विचार कीजिए, जो काशी में अकेले रहकर, महादेव से विलग होने की पीड़ा से रगी है और स्वेम महादेव को देखी, जो इतने व्यगण, जो उनके वश में हैं, वो सभी कर रहे हैं गणेश और कुमारकार्तिके उनकी शक्ती माता की भक्ती है, आप भी माता में अपना विश्वास थेर रखिए और पूर्ण भक्ती भाव से नवरात्री पूजन संपन कीजिए और विश्वास रखिए, भक्त की भक्ती कभी ऐसा फ़ल नहीं होते मुझे शमा कर दीजे ब्रह्मदे, नाराय, मैं हाताश और निराश हो रहा था, इसलिए शन भर के लिए अपना ध्यरेख हो बैठा आज नवरात्री का चतुर्थ दिवस है, माता कुश्मांडा, माता की चतुर्थ स्वरूप है, जिनकी पूजा हम आज करेंगे ब्रह्म्हांड का जन्म माता कुष्मांडा की मंद मुस्कान से ही हुआ था माता की मंद मुस्कान से आमा ये उस समय की बात है जब चवुद शाओं में मात्र अंधकार ही व्यापत था श्रिष्टी का कहीं कोई चन्न मात्र भी नहीं था कि जग में लागया लोग कि यह आवाद स्वादी श्रिष्टी कि यह आवी नहीं के लाए जदा में आरे कर देंगा देंगा देंगी यह से उझाए तो मामा शीवाद श्रिष्टी कि यह सम्च में देंगा देंगी जग में लाए सुर्ज संजम के वादे पर जन्ना अधमर्टी का ऐसे शुआ देख के सुष्टी आलग का अर्लग फीका के शौके जुड़े के सज़ए दुखती के सारी उर जाओ फ्यत्या बात बात ł期के शुटीर आ evolving अंग र्भासente के सारी बात यह लग्या है itbậ जान धिय्वत्व सुष्टी हो तुखतीyan ध्याग भ्रभ दुखतीया делать इस अर छलग भाई बाद रम्दमब जवड के सारी आउ Crime Wang एक सुखी संपन्न परिवार का और माता के लिए परिवार तो पूरी स्रिष्टी थी इसलिए महादेव के साथ उनकी हसी और मुस्कान ने अंधिकार को दूर कर एक नवीन स्रिष्टी को जन्म दिया अजबत माता ने अपनी मंद मुस्कान से संपूर्ण स्रिष्टी को प्रकट कर दिया था प्रिथवी ग्रह सूरी तारे आकाश गंगा किन्तु स्रिष्टी को जीवन हे तु सूर्य देव की प्रकाश किया विशकता थी तो माता ने स्वयम को सूर्य के मध्धे स्थित किया और उनकी ज लोगर्माउ रिदां तो प्यामयाँ